Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं, इस वीडियो से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Valuation चैप्टर। ये हमारा लास्ट चैप्टर है Quantity surveying and Valuation का। इसके बाद ये हमारा syllabus कंप्लीट हो जाएगा। ओके, Valuation काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे काफ़ी अच्छे क्वेश्चन बनते हैं हमारे एग्जाम में, और इससे जो टर्म्स आप सीखेंगे ये आपके फ्यूचर में भी आपके काम आएंगे, जो आप साइट पे वर्क करोगे या फिर डेली लाइफ में भी ये हमारे काम आती है। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं। Valuation आखिर होती क्या है, purpose of valuation and factor affecting valuation of a property. तो इन तीन टॉपिक को हम इस पर्टिकुलर वीडियो में कवर करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं Valuation से। Valuation क्या होता है? Valuation is the procedure of determining the present value of an existing property such as building, land, factory, etc., depending upon its selling price in market or the income it fetches in the form of rent, it represent value is decided. Okay, इसमें क्या बताया गया है, कोई भी आपकी Property है, जैसे ये एक घर है आपका, इसकी मार्केट में कितनी वैल्यू है वो पता करना, उस प्रोसेस को बोलते हैं Valuation. ओके, वो हम कैसे पता करते हैं? जो भी आपकी Property है, चाहे कोई बिल्डिंग है, ये जैसे आप देख सकते हैं, चाहे कोई ज़मीन का हिस्सा है, कोई भी फैक्ट्री है, कोई भी बिल्डिंग है आपकी, उसका जो हम बेचना चाहते हैं या फिर आप कोई Property खरीदना चाहते हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको उसकी वैल्यू पता करनी होगी कि प्रेजेंट में आपकी Property की वैल्यू कितनी होगी। वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड करता है वो आगे हम देखेंगे। ठीक है, other factor affecting the value of properties are present conditions, remaining future life, location, demand and supply position in the market. ठीक है, तो मार्केट के अकॉर्डिंग ही आपकी Property की वैल्यू बनती है। जैसे आपकी लोकल जो लोकेशन है Property की, वो रूरल एरिया में या फिर अर्बन एरिया में है। ठीक है, तो डिपेंड करता है आपके अर्बन एरिया में तो थोड़ी सी वैल्यू उसकी ज़्यादा होगी, रूरल एरिया में उसकी वैल्यू कम होगी। बट फ्यूचर में अगर रूरल एरिया में, ग्रामीण एरिया में कोई प्रोजेक्ट अच्छा आता है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन, वहाँ पे सड़क कोई निर्माण होगी या कोई फ्लाईओवर वहाँ पे बनेगा, या फिर बिजली पानी की सप्लाई अगर वहाँ पे आ जाती है गांव में, तो आपकी Property की वैल्यू धीरे धीरे बढ़ती चली जाएगी। ठीक है, आपकी Property जैसे ये घर है, इसकी लाइफ कितनी बची है, जैसे कि नया घर होता है तो वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और होता है, धीरे धीरे उसकी लाइफ कम होती रहती है। हमारे यूनिवर्स में हर एक चीज़ का एक लाइफ टाइम होता है, कुछ भी चीज़ इसमें सदा के लिए नहीं होती। ठीक है, तो धीरे धीरे इसकी लाइफ कम होती रहती है और कुछ सालों बाद ये लाइफ ख़त्म हो जाती है और ये घर रहने लायक नहीं रहता। ठीक है, तो ऐसे ही उसकी लोकेशन, किस लोकेशन पे है हमारा घर या Property, वो भी अच्छी डिपेंड करती है इसकी वैल्यू की, और डिमांड एंड सप्लाई, ये हम अच्छे से आगे डिस्कस करेंगे। ओके, अगर आप मेरे चैनल civil engineering chapterwise पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को आप प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इसका बेनिफिट ले सकें। अब देखते हैं कॉस्ट, प्राइस एंड वैल्यू, ये अलग-अलग जो डेफिनेशन है इनका मतलब क्या होता है। कॉस्ट, कॉस्ट क्या होता है, सिंपल वर्ड में अगर बताऊं तो आपने किसी प्रोडक्ट को बनाया है तो वो आपका होता है कॉस्ट। जैसे कि आपने एक घर बनाया 5 लाख रुपए में, ठीक है, 5 लाख उसकी लागत आई, तो उसको बोला जाता है कॉस्ट। ठीक है, आपकी कितनी लागत लगी, कितना पैसा उस पर लगा, तो उसको बोला जाता है कॉस्ट। ओके, अब आते हैं प्राइस पे। अब उसको आपने बेचना है, ठीक है, बेचने के पर्पज़ से ही आपने उसको बनाया है। ठीक है, अब उसमें आप अपना प्रॉफिट ऐड कर देंगे। 5 लाख में हमने अपना प्रॉफिट 1 लाख रुपया ऐड कर दिया। ठीक है, तो टोटल हमारा प्राइस हो गया 6 लाख। ठीक है, छः, छः लाख हमारा हुआ प्राइस उस Property का, उस बिल्डिंग का या उस फ्लैट का जो भी आपने बनाया है, अब उसको बेचने के लिए उसकी तैयारी की है। ठीक है, तो प्रॉफिट के साथ वो हुआ 6 लाख। अब आती है वैल्यू की बारी। ओके, अब आपने एक फ्लैट तो बनाया है ग्रामीण एरिया में जहाँ पे कोई भी सुख सुविधाएँ नहीं है, जैसे पानी वहाँ पे नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पे नहीं है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा वहाँ पे नहीं है, रोड आपके घर से काफ़ी सारी किलोमीटर दूर है, ठीक है, रेलवे स्टेशन वहाँ पे नहीं है, ठीक है, तो इन सारी सुविधा के अभाव में आपने वो घर बनाया है और आप उससे 6 लाख रुपए मांगते हैं, तो ये बिल्कुल बजट में नहीं होगा। अगर सेम प्राइस में आपने एक घर बनाया है जहाँ पे ये सारी सुविधाएं आपको मिली हैं, वहाँ पे रोड है, पानी है, बिजली है, सारी चीज़ें, मार्केट आपके नज़दीक है, ठीक है, जो रेलवे स्टेशन है वो भी आपके नज़दीक है, कुछ किलोमीटर के अंदर है, तो ये सारी चीज़ें आपके सुविधा की जो चीज़ें हैं आपके पास है घर में, उसके आप अगर छः लाख रुपए मांगते हैं तो उससे ज़्यादा भी अगर आप चार्ज करने की कोशिश करते हैं सात लाख आठ लाख, तो भी वो वैल्यूएबल होगा, ठीक है। उसके लिए आपके पास बायर्स की भीड़ लगेगी क्योंकि वहाँ पे सारी सुख सुविधाएं वहाँ पे हैं और दूसरे एरिया में ये सारी नहीं है, तो वहाँ पे छः लाख रुपए में भी लेने में कोई भी आदमी हिचकेगा, ठीक है, लेना पसंद वहाँ पे नहीं करेगा। तो ये चीज़ें होती हैं वैल्यू, ठीक है। तो कॉस्ट क्या है, प्राइस क्या है और वैल्यू क्या है, तो ये तीन चीज़ें हैं, इनको भी आपको अच्छे से याद रखना है। ओके, आइए अब नेक्स्ट चलते हैं पर्पस ऑफ Valuation. अब हम किसी भी Property का Valuation आखिर क्यों करते हैं, ओके, देखते हैं step by step. First point है इसमें, when a person wants to sell और बाय ए Property. जब किसी आदमी को कोई Property खरीदनी या बेचनी हो तब उसका Valuation करवाया जाता है, ठीक है। जैसे मुझे कोई घर खरीदना है तो मैं पूछूंगा इसकी वैल्यू क्या है, प्रेजेंट में मार्केट में इसकी वैल्यू क्या है, ठीक है। और वो आपको पता है किन किन चीज़ों पे डिपेंड करती है, लोकेशन पे और अदर फैक्टर्स हैं जो वहाँ पे बेनिफिट्स हैं उनके ऊपर ये डिपेंड करती है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है for determining municipal tax, Property tax etcetera, ठीक है। म्यूनसिपल टैक्स और Property टैक्स जो फिल किया जाता है, जमा किया जाता है, तो वो भी आपके Property के अकॉर्डिंग ही किया जाता है। जितनी ज़्यादा Property होती है तो उतना ज़्यादा ही आपका टैक्स होता है, तो उसी पे ये बेस होता है। नेक्स्ट पॉइंट है for advancing loans against security और Property its valuation is required, ठीक है। अगर आपको लोन चाहिए हो तो आपकी Property का कितनी वैल्यू है तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको लोन मिलता है, ठीक है। Next point, in order to pay compensations for the Property acquiring by the government its valuation is to be carried out. Okay, अगर आपका Property कोई गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के अंदर आती है तो उसका कंपनसेशन गवर्नमेंट आपको देगी, ठीक है। वो जो कंपनसेशन होगा वो किस आधार पे होता है, वो भी Valuation के आधार पे ही किया जाता है कि आपकी Property की कितनी वैल्यू है तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको पैसा दिया जाएगा।
ओके, नेक्स्ट आता है for fixing, sorry, for the fixation of rent of a property its valuation is required. Okay, जैसे कि मैंने बताया था कि अच्छी जगह पे सारी सुख सुविधाओं के साथ अगर आपका घर है तो उस पर कोई रेंट अगर आप चार्ज करते हैं, किराया आप लेते हैं किसी किराएदार से, वो भी ज़्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे सारी सुख सुविधाएँ आप उसको दे रहे हैं, ठीक है। तो ये भी डिपेंड करता है उसकी Valuation पे, जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी उतना ज़्यादा किराया होगा, वैल्यू जितनी कम होगी किराया भी उतना कम होगा। ओके, नेक्स्ट है valuation of property is necessarily for the insurance purpose. अगर आपकी कोई फैक्ट्री है या कोई बिल्डिंग है, आप उसका इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं तो इंश्योरेंस भी आपकी Valuation के आधार पे ही किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है in case of dispute property its valuation is required to determining the court fee etcetera. तो कोर्ट फीस कितनी होगी वो भी आपकी Property की Valuation के अकॉर्डिंग ही दी जाती है, जैसा भी उसमें डिस्प्यूट कोई भी झगड़ा विवाद उस पर चल रहा हो तो, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है valuation of property is required for wealth tax purpose. Wealth tax जब सबमिट करना है तो भी आपको इसकी Valuation की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। Thus the valuation of property depends upon its purpose, ठीक है। The quite essentials to know the purpose of valuation is determined its fair market value, ठीक है। जो आपका पर्पस है उसके अकॉर्डिंग ही उसकी वैल्यू आप चेक करते हैं और वो उसकी मार्केट वैल्यू ही होती है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया होगा Valuation क्या और क्यों करते हैं। अब देखते हैं factor affecting valuation of a property. आपकी Property पे क्या-क्या फैक्टर अफेक्ट करते हैं, ओके, जिससे कि आपकी Valuation बढ़ सकती है या फिर घट सकती है। फर्स्ट है डिमांड एंड सप्लाई, ठीक है। डिमांड एंड सप्लाई का मतलब क्या है, आप मान लीजिए कोई एरिया है और वो उस पर जितनी भी आप सोच सकते हैं सारी सुख सुविधाएँ वहाँ के आसपास आपको मिल जाएंगी, ठीक है। जैसे आपको बिजली वहाँ पे मिलेगी, पानी वहाँ पे अच्छा मिलेगा, ठीक है। रोड आपके घर से कुछ ही दूर पे होगा जहाँ पे ट्रांसपोर्ट आपको इजीली मिल जाएगा, मेट्रो स्टेशन आपके नज़दीक हो, रेलवे स्टेशन नज़दीक हो, और फ्लाई या फ़्लाइट पकड़ने के लिए एयरपोर्ट भी आपके कुछ किलोमीटर के दायरे में ही हो। तो ऐसी जगह पे आप अगर डिमांड करते हैं कि मुझे कोई Property दीजिए और वहाँ पे वो अवेलेबल नहीं मिलेगी आपको, तो फर्स्ट चीज़ तो अवेलेबल ही नहीं मिलेगी, अवेलेबल भी मिली तो उसका प्राइस बहुत ज़्यादा हाई मिलेगा, ठीक है, तो उस Property की डिमांड बहुत ज़्यादा होगी और उसकी वैल्यू भी उतनी ज़्यादा होगी। ठीक है, तो ये इसमें बताया है डिमांड एंड सप्लाई। अगर डिमांड बहुत ज़्यादा है किसी एरिया में Property की तो उसकी वैल्यू भी ज़्यादा होगी। अगर डिमांड ही नहीं है वो तो सप्लाई कैसे करेंगे और वैल्यू भी उसकी उतनी कम होगी। ठीक है, फिर आता है एनुअल रेंट। ये भी डिपेंड करता है आपकी Property पे। जैसा कि अभी अभी तक हम डिस्कस किया है कि आपकी Property अच्छी जगह पे है तो उसका रेंट भी अच्छा होगा, ज़्यादा आप ले सकते हैं और उसको देने के लिए आदमी तैयार भी होगा। ठीक है, बट अगर आपकी Property अच्छी जगह पे नहीं है तो उसके लिए आप किराएदार ढूँढने से भी नहीं मिलेगा। ठीक है, फिर आता है return from the investment and its security. Okay, तो एक बंदा जो भी Property खरीदने के लिए इच्छा जाहिर करता है उसका एक माइंड में पॉइंट ये भी रहता है कि फ्यूचर में इससे हमें कितना रिटर्न मिलेगा। ठीक है, जो हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, अपना पैसा इस पे लगा रहे हैं, तो आगे जाके इसकी Property बढ़ेगी, सॉरी इसकी वैल्यू बढ़ती है तो हमें कुछ फ़ायदा होगा, या आगे जाके वैल्यू घट सकती है तो नुकसान होगा। तो ये चीज़ भी हम कंसिडर करते हैं और Property को ऐसी जगह पे लेते हैं कि उसकी वैल्यू धीरे धीरे बढ़ती जाए। ठीक है, अब देखते हैं next, future development of the area. Future development का मतलब क्या है, आने वाले भविष्य में आपका जो एरिया है Property का उस पर कितना डेवलपमेंट हो सकता है और उसकी वैल्यू डेवलपमेंट पे ही बेस होती है, तो उसकी वैल्यू भी वैसे ही बढ़ जाएगी। मान लीजिए आपने एक जगह पे Property ली, आपने एक घर लिया है या फिर एक प्लॉट लिया है, खाली प्लॉट है, वहाँ पे ना तो बिजली है, ना पानी है, ना सीवर लाइन है, कुछ भी वहाँ पे नहीं है। ठीक है, आपने लिया उसको और छोड़ दिया। कुछ साल बाद वहाँ पे गवर्नमेंट की कोई स्कीम आई, वहाँ पे बिजली आ गई, पानी आ गया, सीवर लाइन आ गई, ओके, रोड ट्रांसपोर्ट आ गया, रेलवेज़ आ गई वहाँ पे आसपास में, तो अचानक ही आपकी Property बढ़ जाएगी, Property की वैल्यू बढ़ जाएगी। ठीक है, तो ये होता है फ्यूचर डेवलपमेंट। अगर आने वाले समय में वहाँ की डेवलपमेंट होनी है या आपको पता है कि कोई ना कोई प्रोजेक्ट वहाँ पे आएगा तो मास्टर प्लान के तहत, तो आप वहाँ पे Property लीजिए और उसको कुछ सालों के लिए छोड़ दीजिए, तो आप देखेंगे कुछ समय बाद वो Property की जो वैल्यू है बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी, डबल से भी ऊपर हो सकती है, कुछ चांसों में ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। ठीक है, फिर आता है अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस। अनफोर्सिन सर्कमस्टांसेस क्या होता है, जैसे आपकी कोई Property है, कोई घर है, कोई बिल्डिंग है या कोई फैक्ट्री है, कोई दुकान है, कुछ भी हो, वहाँ पे कम्युनल रेट्स, वहाँ पे दंगा फसाद हो जाता है, ठीक है। जातीय कोई हिंदू मुस्लिम या कोई भी ऐसा दंगा फसाद वहाँ पे हो जाता है, मान लेते हैं हो जाता है। सिविल वार, वहाँ पे लड़ाई हो जाती है। अर्थक्वेक, भूकंप वहाँ पे आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे अनप्रडिक्टेबल जो सर्कमस्टांसेस होते हैं, इनकी वजह से आपकी Property है उसकी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है, ठीक है। ऐसी जगह पे कोई भी इंसान जाना पसंद नहीं करता है, कोई भी वहाँ पे रहना पसंद नहीं करता है, कोई भी वहाँ पे काम करना पसंद नहीं करता है, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट आपकी Property की वैल्यू फॉल डाउन हो जाएगी, गिर जाएगी, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर है जो अफेक्ट करता है आपकी Property को, ओके। फिर आता है एब्सोलेंस। एब्सोलेंस क्या होता है? ये होता है जो अपडेट नहीं होते हैं, अपडेट यानी कि आउटडेटेड, ठीक है। आपने एक घर बनवाया 20-25 साल पहले, उसका डिज़ाइन और उसमें लगने वाले मटेरियल अलग-अलग थे। आज के टाइम पे जो डिज़ाइन है घर के वो काफ़ी एडवांस हो चुके हैं, काफ़ी मॉडर्न हो चुके हैं। तो 20-30 साल पहले का डिज़ाइन आज के टाइम पे नहीं होता, वो एब्सोलेट हो चुका है, वो ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो उसकी वजह से भी आपकी Property की वैल्यू कम हो सकती है, ठीक है। जैसे पुराने स्टाइल का, पुराने डिज़ाइन पे आधारित कोई बिल्डिंग है, घर है, तो उसकी वैल्यू बहुत कम होगी, जबकि एक बिल्डिंग है जो मॉडर्न डिज़ाइन पे, न्यू आर्किटेक्चरल डिज़ाइन के बेसिस पे बनाई गई है, उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी, ठीक है। तो ये भी एक फैक्टर है जो कि कंसिडर किया जाता है कोई भी Property की Valuation को डिज़ाइन सॉरी बनाते वक्त, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर्स थे जो भी हम वैल्यू को बनाते वक्त कंसिडर करते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, साथ ही साथ इसको आप स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिए। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब तो कर ही चुके होंगे, मुझे पूरा यकीन है। अपने घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, जल्दी ही एग्ज़ाम आने वाले हैं और देखते रहिए मेरे चैनल civil engineering chapterwise को।